अगर आप व्रत में sabudana khichdi, वड़ा, पूड़ी, पराठे खाकर बोर हो गए हैं तो आप बिना मेहनत ये बहुत ही क्रिस्पी स्वादिष्ट डोसा जरूर ट्राई करें। ये डोसा बनाए 15 मिनट हो चुके हैं और इसके बावजूद ये देखिए कितना क्रिस्पी है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और ये वीडियो और रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। vrat ka dosa बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप सामक या समा का चावल लिया है, इसे व्रत का चावल भी कहा जाता है। साथ ही लिया है 1/4 कप sabudana. Sabudana छोटा या बड़ा कोई भी ले सकते हैं। अब इन दोनों चीजों को ग्राइंडिंग जार में डालकर इसे सूखा ही पीस लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया है। अब हम इसमें दही डालेंगे। दही इसको फर्मेंट करने में हेल्प करेगा। दही हमें 1/3 कप यानी 1/3 कप डालना है। इसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। पानी टोटल 1 कप लगेगा, पर पहले हम आधा कप डालेंगे और इसे पीस लेंगे। फिर आधा कप पानी दोबारा डालकर इसे पीस लेंगे। तो टोटल 1 कप पानी डाला है इसे पीसने में। पीसते वक्त ये बैटर मैंने बड़े ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफर कर लिया था, क्योंकि पहले मैंने छोटा जार लिया था और उसमें ये बैटर आ नहीं रहा था ठीक से, तो मैंने बड़ा ले लिया। और इस बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो इस तरह की फ्लोइंग होनी चाहिए, मतलब जैसे नॉर्मल डोसे की कंसिस्टेंसी होती है ना, बिल्कुल वैसी ही कंसिस्टेंसी इस बैटर की भी रखनी है। और बैटर जितने अच्छे से पिसा हुआ होगा ना, उतना ही स्मूथ और अच्छा आपका डोसा बनेगा। अब इस बैटर को फर्मेंट होने के लिए 2 घंटे के लिए ढककर रख दें और उसके बाद इससे डोसा बनाएं। वैसे आप चाहें तो इस बैटर से तुरंत भी डोसा बना सकते हैं, लेकिन तुरंत बनाया हुआ डोसा जो है ना वो थोड़ा सा कड़ा हो जाएगा, तो इस वजह से मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप इसे 2 घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए रख दें। और तब तक इस डोसे में भरे जाने वाले आलू का मसाला बना लेते हैं। एक पैन या कढ़ाई में 2 चम्मच तेल डालकर तेल को हल्का गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते ही इसमें 1 छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे के चटकते ही इसमें बारीक कटी हरी मिर्च डाल देंगे। मैंने 3 हरी मिर्च डाली है इसमें। हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे व्रत में खाए जाने वाला Sendha Namak और अब इसमें ऐड करेंगे उबले हुए आलू। मैंने 4 मीडियम साइज के आलू लिए हैं, जिन्हें उबाल कर छिलका हटा दिया हुआ है। आलूओं को हाथों से इस तरह से तोड़कर डालेंगे, मिक्स कर देंगे। आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब करछी से आलूओं को मैश करते हुए आलूओं को मिक्स कर देंगे मसाले में। फिर गैस का फ्लेम बंद करके इसमें आधे नींबू का जूस डालेंगे ताकि आलूओं को एक चटपटा सा अच्छा फ्लेवर मिले।
मिक्स कर देंगे और तैयार है व्रत के डोसे का आलू मसाला। दो घंटे बाद हम देखेंगे कि बैटर जो है वो अच्छे से फर्मेंट हो गया है। ये देख सकते हैं आप, और इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो आप बिल्कुल ऐसी ही रखिएगा, इससे ज़्यादा गाढ़ी ना रखें, बिल्कुल नॉर्मल डोसे के बैटर की तरह ही रखनी है। अब हम इसमें डालेंगे व्रत का यानी कि Sendha Namak. अगर आप व्रत में नमक नहीं खाते हैं तो आप नमक ना डालें, मतलब बिना नमक के भी आप इस डोसे को बना सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देते हैं और अब ये बैटर हमारा रेडी है डोसा बनाने के लिए। ये मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है और तवे पर थोड़ा सा तेल लगाया है। फिर इस तेल को हम टिश्यू पेपर से पोंछ लेंगे। अब इस बैटर को हम करछी से तवे के बीचों बीच में डालेंगे। दो करछी बैटर डालेंगे और इसे एक ही डायरेक्शन में इस तरह से घुमाना शुरू करेंगे। एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाना है, या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। जब बैटर थोड़ा सूखा हुआ दिखने लगे तब इसके ऊपर घी या रिफाइंड ऑयल डालें। गैस का फ्लेम मीडियम रख देंगे और इसे पकने देंगे। जैसे ही डोसे पर ब्राउन लेयर दिखने लगे, मतलब कि हमारा डोसा जो है वो पक गया है। और ट्रेडिशनली डोसे को एक ही साइड से पकाया जाता है। अगर आप डोसे को पलट कर सेकेंगे तो डोसा सॉफ्ट हो जाएगा। डोसे पर ब्राउन लेयर दिखते ही इस पर ये आलू का मसाला रखकर इसे इस तरह से फैला दें। डोसे को फोल्ड कर देंगे और आप चाहे तो प्लेन डोसा भी बना सकते हैं, यानी कि बिना आलू के मसाले के। तो ये देखिए हमारा masala dosa बनकर तैयार है।
इन डोसों को बने हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये देखिए अभी भी ये कितना क्रिस्पी है।
इस क्रिस्पी टेस्टी व्रत वाले मसाले डोसे को कच्ची आम की चटपटी चटनी और चाहे तो इसे रसे वाले आलू की सब्जी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। ये डोसा क्रिस्पी टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है। फ्रेंड्स, ये रेसिपी और वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा।